आज इन तस्वीरों के माध्यम से हम अपने तमाम दर्शकों को मक्की की फसल दिखाने की कोशिश करेंगे। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में। हालांकि ये वीडियो उन सभी दर्शकों के लिए बड़ा ख़ास रहने वाला है जिन्होंने आज तक मक्की की फसल नहीं देखी, लेकिन हमारे इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर काफ़ी सारे लोग गांव से ताल्लुकात रखते हैं जो कि इस फसल को अच्छे से जानते हैं, क्योंकि उन्होंने इस फसल की खेती भी कभी ना कभी की होगी। सबसे पहले तो आपको बता दें, जो तस्वीरें आप अपने मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये jammukashmir केंद्र शासित प्रदेश जिला उधमपुर की तस्वीरें हैं, जहां पर हमारे किसान भाइयों ने हमसे कहा कि आप आइए, हमारी फसल देखिए और इन तस्वीरों को तमाम लोगों तक पहुंचाइए कि ताकि हर किसी नागरिक को पता चल सके कि मक्की की फसल में किसानों की कितनी मेहनत लगती है और एक जो बड़ी मुसीबत इस समय किसानों को आ रही है वो क्या है। आपको बता दें कि किसान भाइयों ने जब हमारे साथ बातचीत की, उन्होंने कहा कि मक्की की फसल के दौरान हर वर्ष उन्हें बंदरों का बड़ा नुकसान होता है। बंदर जब भी मक्की की फसल लगती है तो वो उनके खेतों में आते हैं, उन्हें काफ़ी नुकसान पहुंचाते हैं, जिसके चलते उन्हें बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है कि उनकी मक्की की फसल किस तरह वो अपनी फसल को सुरक्षित रख पाएँ। लेकिन बंदरों का जो आतंक है वो नहीं रुक रहा और प्रशासन से भी वो कई बार गुहार लगा चुके हैं कि जो बंदर इस समय रिहायशी इलाके में काफ़ी बढ़ रहे हैं, इन पर रोक लगाई जा सके ताकि वो अपनी मक्की की फसल जो है वो आसानी से कर सकें। ये तस्वीरें जो हम आपको दिखा रहे हैं, फ़िलहाल इस समय इन पौधों में मक्की नहीं लगी है, लेकिन कुछ ही दिनों के बाद इनमें मक्की लग जाएगी और जल्दी आपको मक्की का आटा भी आपके घरों तक मिलने लगेगा। लेकिन फ़िलहाल इस समय आप कहीं भी जम्मू के अगर बात करें तो किसी भी गली में अगर चले जाएंगे तो ज़रूर आपको मक्की बेचते हुए कुछ लोग दिखाई देंगे। वो आपको मक्की बुन कर देंगे या फिर ऐसा कह सकते हैं कि अब आपको अग्नि में सेक कर उसको पका के देते हैं। मात्र 10 या 20 रुपए की वो होती है, उसमें वो नींबू लगा कर आपको देते हैं, तो उसका भी स्वाद काफ़ी अच्छा रहता है। लेकिन मक्की की रोटी की जो बात है वो अलग ही है, क्योंकि आप सभी जानते हैं हमारे डोगरा में ये डिश है मक्की का। आप रोटी ले लीजिए और सरसों का साग, बड़ा ही स्वादिष्ट वो खाना बनता है। लेकिन इस वीडियो के माध्यम से हम यही कहना चाहते हैं कि हमने ये वीडियो रिकॉर्ड इसलिए किया ताकि अपने तमाम दर्शकों को ये फसल दिखा सकें और सरकार से गुजारिश कर सकें कि आप किसान भाइयों की तरफ ध्यान दीजिए और जो इन्हें मुसीबतें आ रही हैं बंदरों के कहर को लेके, इसका भी कोई समाधान जल्द से जल्द निकालने की कोशिश कीजिए। फ़िलहाल आपको ये वीडियो कैसा लगा, आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में अपनी राय रखिए और इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। नमस्कार, जय हिंद।